हेलो मित्रों, ब्रदर्स एंड सिस्टर, आप सभी लोगों को नमस्कार, सादर प्रणाम एंड जय हिंद। आपके अपने यूट्यूब चैनल dilli maths में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। आज चर्चा का बिंदु है LT ग्रेड नई भर्ती UPPSC से LT grade Pre/Mains का मामला क्या है, कुछ बदलाव होगा क्या? बारह हजार का विज्ञापन LT ग्रेड में जीआईसी प्रवक्ता नई भर्ती। तो मित्रों, आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। इसके पहले हम TGT PGT PGT कुछ हम चर्चा करते हैं, जिसमें कि TGT PGT के तकरीबन 5000 के पदों से अधिक का Adhiyachan मिल चुका है, लेकिन उत्तर प्रदेश के विधानसभा के चुनाव के चलते ही आचार संहिता लागू होने के साथ ही ये भर्ती फंस चुकी है। अब आगे क्या उम्मीद होगी, आपको हम जरूर पल पल की अपडेट देंगे। तो प्रतियोगी छात्र जो भी इसमें न्यू विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नोटिफिकेशन पाने के लिए, जिससे हम आपको पूरी जानकारी दे सके, और सभी भाई बहनों को शेयर करिए जिससे कोई रह ना जाए। तो मित्रों, यह वीडियो LT ग्रेड के साथ ही जीआईसी प्रवक्ता के सभी प्रतियोगी छात्र छात्रों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, जिसमें हम LT ग्रेड नई शिक्षक भर्ती विज्ञापन, इसके अलावा जीआईसी प्रवक्ता की नई भर्ती और साथ ही यहाँ पर LT ग्रेड के प्री मेंस को लेकर भी बात करने वाले हैं कि प्री मेंस होगा कि नहीं होगा, कुछ बदलाव होने वाला है कि LT ग्रेड में। तो ये वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक जरूर देखिए, तभी आपको पूरा क्लियर करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम आपको ये बताना चाहते हैं कि आप देख सकते हैं कि प्राथमिक से माध्यमिक की नियुक्ति का मामला आदर्श चुनाव आचार संहिता लागू होने की वजह से रुकी भर्ती प्रक्रिया। इसके अलावा यहां पर कहा गया कि शिक्षकों के सैंतीस हजार पदों पर रुक गई है यह भर्ती, और इसमें कौन कौन सी भर्ती शामिल है तो आप यहां पर देख सकते हैं कि TGT PGT और प्रधानाचार्य की सात हजार, इसके अलावा यहां पर सत्तर हजार प्राइमरी शिक्षक और यहाँ पर अठारह सौ चौरानवे एडेड जूनियर की भी जानकारी दी गई है। हालांकि यहाँ पर जो भी है, पर एडेड जूनियर का विज्ञापन तो बहुत पहले, काफ़ी पहले आ चुका था, एग्जाम भी हो गया, तो इसमें कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी और ना ही कोई परेशानी उत्पन्न होगी। लेकिन फिर अनुमति अनुमति तो लेनी ही होगी इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के लिए, और अगर अगर आपको अनुमति मिल गई तो समझ लीजिए आपका काम अच्छे से बन जाएगा इस नए साल यानी कि 2022 की शुरुआत में। वहीं बात करें LT ग्रेड नई शिक्षक भर्ती विज्ञापन की, तो इसके लिए आज भी आप भी UPPSC की तरफ से यह जानकारी निकल कर आई है, आई थी कि, कि लोक सेवा आयोग जल्द जारी करेगा परीक्षा कैलेंडर किसी भी दिन, जो इसकी इसका परीक्षा कैलेंडर वर्ष 2022 के लिए वह जारी कर दिया जाएगा। वैसे तो साल के अंत में हर वर्ष जारी कर दिया जाता है जाता है या फिर एक जनवरी को तो जारी हो ही जाता था, लेकिन यहाँ पर इंतजार हो रहा था तो सिर्फ चुनाव की तारीखों को लेकर। इसके इसके अलावा यहाँ पर बात करें जीआईसी प्रवक्ता के लिए, यह काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है यह क्वेश्चन की, यह कमेंट करके लोग पूछते हैं कि प्रतियोगी छात्र पूछते रहते हैं कि जीआईसी प्रवक्ता नई भर्ती आएंगी या फिर नहीं आएंगी, सही सही बताओ ना जल्दी से। तो देखिए, जीआईसी प्रवक्ता के लिए की भी कोई ऐसी जानकारी नहीं दी गई कि नई भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। अगर यहां से विज्ञापन जारी होना होगा तो UPPSC का नया कैलेंडर जारी कर दिया जाएगा। इसके इसमें इसकी भी जानकारी दे दी जाएगी। तो सभी यहाँ से मानकर चलिए कि पक्की सूचना तभी आपको मिल पाएगी, हवा में बातें करने का कोई मतलब नहीं है। फिलहाल अभी तक आयोग से जीआईसी प्रवक्ता की नई भर्ती का को का जो विज्ञापन लेकर कोई जानकारी नहीं मिल पाई है। तो ये मानकर चलिए कि दो तीन महीने यहाँ से बिल्कुल भी संभावना नहीं है जीआईसी प्रवक्ता की नई भर्ती को लेकर। वहीं lt grade की भर्ती को लेकर कहें तो समय समय पर जानकारी जरूर दी गई है। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा संभावनाएं जो कि जो lt grade की शिक्षक भर्ती है यह हर हाल में जारी की जाएगी। और बा, वहीं बात करें मेंस की तो काफ़ी ज़्यादा डाउट है। तो देखिए इसके पहले UPPSC की तरफ से यह जानकारी दी गई है कि अब UPPSC जितनी भी भर्तियां हैं तो एकल स्तरीय कोई भी नहीं होगी, उस तो, तो उसमें lt grade शिक्षक भर्ती भी शामिल है। लेकिन आयोग की तरफ से ऐसी कोई सटीक जानकारी नहीं दी गई है कि इस पैटर्न को इसी बार से लागू किया जाएगा या फिर नहीं लागू किया जाएगा, जैसा है वैसा ही चलता रहेगा। ये जरूर कहा गया है कि इसके लिए प्रयास किया जा रहा है। तो यहाँ से विज्ञापन जारी होने के बाद ही कंफर्म होगा कि प्री मेंस लागू होगा कि नहीं, या फिर जो प्रीवियस पैटर्न को ही फॉलो किया जाएगा। तो अभी इस पर कोई भी कंफर्मेशन नहीं है आयोग की तरफ से, और आगामी जो भी जानकारी होगी तो पल पल की अपडेट दी जाएगी इस चैनल के माध्यम से, और, और, और बिल्कुल सही जानकारी देने की कोशिश की जाती है। और हम ये नहीं चाहते कि आपका कि आपका कोई भी वैकेंसी रुके, हम चाहते हैं कि जल्दी जल्दी निकले और आपका यह साल सुखदाई भरपूर आनंद देने वाला हो और आप सभी को नई नई ढेर सारी खुशियां दें। क्योंकि कहते हैं कि हमेशा कुछ नयापन जिंदगी में जोड़ जाता है, वर्ष बीते हुए लम्हों की यादें छोड़ जाता है। तो आज के लिए मित्रों इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।